हेलो बच्चों, तो बच्चों आज मैं आपको एक नया चैप्टर नहीं शुरू करा रहा हूं। सबसे पहले मैं थर्ड चैप्टर के कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको करवाने जा रहा हूं जो मैंने आप लोगों को उस टाइम पर छुड़वाए थे। और छुड़वाने का कारण ये था कि मैं आप लोगों को पहले मेंटल लेवल के उस लेवल पर लेके जाना चाहता था ताकि आप वर्ड प्रॉब्लम को और सॉल्यूशन को एक अच्छे ढंग से समझ पाए। और आपका अब वो लेवल धीरे-धीरे बन रहा है, जैसा कि आपने क्वाड्रेटिक इक्वेशन का भी चैप्टर कर लिया और थर्ड चैप्टर भी कर लिया, दोनों चैप्टर कर लिए। और इन दो चैप्टरों को करने के बाद आपका जो लेवल है वर्ड प्रॉब्लम के रिलेटेड, वर्ड, वर्ड प्रॉब्लम से रिलेटेड, वो एक अच्छे लेवल पे आ गया है कि अब इस चीज को करा देना चाहिए। तो मैं इसी समय का इंतजार कर रहा था क्योंकि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं इसमें। तो क्या है वो इंपॉर्टेंट चीजें, वो जरा ध्यान से देखिएगा आप। बच्चों आज मैं जो क्वेश्चन करवाने जा रहा हूं, आप उसमें चाहे एलिमिनेशन लगा के देख लो, चाहे सब्स्टिट्यूशन लगा के देख लो, चाहे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन लगा के देख लो, आप करते करते परेशान हो जाओगे, लेकिन वो सॉल्व नहीं होगा। मतलब सॉल्व होगा लेकिन मल्टीप्लाई इतनी बड़ी बड़ी आ जाएंगी कि आपको सॉल्व करने में बहुत ज्यादा परेशानी होगी। जैसे एक छोटा सा क्वेश्चन लेता हूं मैं, एक छोटा सा क्वेश्चन लेता हूं। क्वेश्चन क्या है, 37x plus 53y is equal to 320, ठीक है। अब 53x 37y is equal to 400। चलो ये जो डिजिट तो मैंने बहुत छोटी सी डिजिट ली है अभी आपको समझाने के लिए, लेकिन अभी आगे आने वाले कुछ एक दो क्वेश्चंस में बहुत बड़ी बड़ी डिजिट्स लूंगा मैं और आपको दिखाऊंगा कि आखिरकार किस तरीके से इन डिजिट्स को हम सॉल्व करते हैं। जैसे एक ये इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए। अब अगर आपसे बोला जाए कि हाँ जी एलिमिनेशन लगाओ या सब्स्टिट्यूशन लगाओ, आप लगा के देख लो, आपको इतनी ज्यादा तकलीफ होएगी, इतनी ज्यादा परेशानी होएगी, ना डिवाइड करने में बनेगा ये और ना ही मल्टीप्लाई करने में बनेगा ये। चलिए मान लीजिए एक पल को मैं मान लेता हूं कि एलिमिनेशन मेथड आपका फेवरेट है। अब एलिमिनेशन मेथड में हम क्या करते हैं, या तो x को बराबर करते हैं या तो y को बराबर करते हैं। लेकिन आप करोगे तो आप देखो क्या होगा। एक बार मैं ट्राई करके बता रहा हूं, ठीक है, फिर मैं आपको एक ऐसा तरीका सिखा दूंगा, यूनिवर्सल मेथड, एक ऐसा मेथड, यूनिवर्सल मेथड मतलब आप कभी भी लगा दो परफेक्ट बैठेगा, ठीक है। ये देखो, अब जैसे मान लो मैं y को बराबर करके देखता हूं तो 37 को इससे करोगे, 53 को इससे करोगे, सही बात है। अब मल्टीप्लाई आप करके देख लो, करके देख लो, हाँ जी 37 क्या होगा, 37 मल्टीप्लाई 37, 37 का स्क्वायर बनेगा, 37 का स्क्वायर क्या होता है, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, ठीक है, बच गया चार, सात, चार, सात या इक्कीस और चार कितने हो गए, सॉरी सात या इक्कीस दूनी बयालीस और चार छियालीस का छह रह गया चार, तीन का स्क्वायर नौ और चार तेरह।
ठीक है, तो इतना आ गया। अब 53 से 37 के मल्टीप्लाई करो तो कितना आ जाएगा? हाँ भाई जल्दी बताओ, सैंतीस तिया कितना हो गया? 90 और 21 कितने होते हैं? 90 और 21 111, सही बात है, एक और बचा 11। सैंतीस पंजे कितने होते हैं? डेढ़ सौ और पैंतीस, एक सौ पिचासी और ग्यारह, एक सौ छियानवे। ठीक है बच्चों, तो ये हो गया मल्टीप्लाई। ठीक, अब 320 से मल्टीप्लाई करो, सैंतीस को जीरो से करोगे जीरो, सैंतीस दूनी कितना होगा? चौहत्तर। ठीक है, चौहत्तर का चार रह गया सात, और सैंतीस तिया कितना होगा? नब्बे और इक्कीस एक सौ ग्यारह और सात एक सौ अठारह। तो देखो इतना आ गया। ठीक, अब आप इससे मल्टीप्लाई करोगे 53 से, तो 53 का स्क्वायर क्या होता है बच्चों? 50 से कितना ज्यादा है? तीन ज्यादा है, तो तीन का स्क्वायर नौ। ठीक है, अब फिर क्या होगा? आ, उसके बाद क्या, पच्चीस में तीन ऐड कर दो तो अट्ठाईस, इतना हो जाएगा। प्लस फिर सैंतीस की तिरपन से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा भाई? उन्नीस सौ इकसठ वाई, और फिर चार सौ से मल्टीप्लाई करो तो क्या आएगा? दो जीरो और चार तिया बारह, एक, पाँच चौक बीस और एक इक्कीस। अब देखो इसको सॉल्व करो, कितना गंदा लग रहा है सॉल्व करने में भी, लग रहा है ना, मतलब मल्टीप्लाई करते करते ही बेचारा परेशान हो जाए, हालत खराब हो जाए। तो देखो अब क्या, अब देखो खुद ही सोचो, आप सॉल्व करो ना, देखो करके देखो, आपको खुद ही फील हो जाएगा। इसे काटो, अब इसे माइनस करो, नौ में से नौ गया जीरो, दस में छः गया चार, सात में से तीन गया चार, ठीक है, और क्या हो गया, हाँ, और ये एक एक्स, ये हो गया जीरो, ये आएगा माइनस यहाँ पे, ये आएगा जीरो, और दस में से चार गया छः, और ये आएगा फिर ग्यारह में से आठ गया तीन, ठीक है, और फिर ये दस में से एक गया नौ, माइनस का, तो माइनस से माइनस कटेगा, एक्स बराबर जीरो, चौदह सौ चालीस, जीरो से जीरो कट गया, ठीक है, फिर बारह से काटो, कितने बारी में जाएगा, बारह छः बहत्तर, बारह सत्ते चौरासी, ठीक है, नौ बारह अट्ठे छियानवे, फिर बारह, फिर ये कितना आएगा, बारह से कटेगा ही नहीं है, दो से किससे कटेगा, छः से कटेगा, छः दूनी छः कम छः, छः तिया, तो यानी x की वैल्यू आ गई तेरह बटा दो। देखो मतलब कितना अजीब सा आंसर आ रहा है, कितना अजीब सा आंसर आ रहा है। तो आंसर तो सही आ रहा है, आंसर तो सही आ रहा है, लेकिन अब देखो ना, अब आप क्या करोगे, तेरह बटा दो, अब इसमें से किसी एक में रखोगे, फिर काटने में दिक्कत होएगी, होएगी कि नहीं होएगी। मतलब एक तरह से देखा जाए तो अगर आपकी मल्टीप्लाई और डिवाइड बहुत अच्छी है तभी आप इसको इतने अच्छे से सॉल्व कर सकते हो। तो कहोगे सर आप ऐसा क्वेश्चन कराई क्यों रहे हो, तो भाई ऐसा क्वेश्चन इसलिए करा रहा हूं क्योंकि कई बार आया हुआ है, और आता भी पता कितने में, चार नंबर में आता भी कितने में है, चार नंबर में। सिर्फ इतना सा क्वेश्चन दिया होगा और कहेगा सॉल्व करके एक्स और वाई निकालो, तो अब आप तो हो गए परेशान। तो ऐसी सिचुएशन के लिए बच्चों आज मैं आपको सिखाने जा रहा हूं एक ऐसा मेथड जो बच्चों आपको ना ही एलिमिनेशन की जरूरत है, ना ही सब्स्टिट्यूशन की जरूरत है और ना ही क्रॉस की जरूरत है, ठीक है। एक मेथड लगाओ, उसके बाद एलिमिनेशन, सब्स्टिट्यूशन, क्रॉस, कोई सा भी लगाना, चुटकियों में सॉल्व हो जाएगा ये। अब देखो इसकी पहचान क्या है। पहली बात, पहली बात इन क्वेश्चनों की पहचान क्या है जो आज मैं मेथड कराने जा रहा हूं, इन क्वेश्चनों की पहचान तो ध्यान देखिए। पहचान ये है कि यहां पे जो लेटर x के पास होगा दूसरी इक्वेशन में वो y के पास होगा, ठीक है। जो पहली इक्वेशन में लेटर y के, जो डिजिट y के पास होगी वो अगली इक्वेशन में x के पास होगी। देखो दिख रही है, देखो यहां पे ये x के साथ है तो यहां पे ये y के साथ है, यहां पे ये y के साथ है, यहां पे x के साथ है। ये अलग होंगे, ये दोनों अलग होंगे, ठीक है ना। ये जो पार्टी होगी ये अलग होगी, लेकिन इसका बता रहा हूं मैं x और y का, जो यहां x पे होगा वो यहां y पे होगा, जो यहां y पे होगा वो यहां पे x पे होगा, ये बात ध्यान रखना। तो इस टाइप का जब भी इक्वेशन आपके सामने आ जाए, इस टाइप का जब भी इक्वेशन आपके सामने आ जाए तो हम इसको एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन मेथड से सॉल्व करते हैं। कौन से मेथड से? एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन, मतलब जोड़ना और घटाना विधि, ठीक है, मेथड, जोड़ना और घटाना विधि, जोड़ना और घटाना विधि। इस बात की गारंटी ले सकता हूं मैं कि आपको स्कूल में बहुत शायद रेयर स्कूल्स होंगे जिन्होंने ये क्वेश्चन आपको बोर्ड पर करवा दिया होगा, ठीक है, या ऑनलाइन क्लास में करवा दिया होगा, ठीक। लेकिन आज मैं ये कराने जा रहा हूं तो जरा ध्यान से देखिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एडिशन। सबसे पहले हम बच्चों जोड़ेंगे, जोड़ना। चलो तो जोड़ दो इसको, 37x 53y 320, तिरपन एक्स सैंतीस वाई चार सौ। तो पहले हम क्या कर रहे हैं, जोड़ रहे हैं, तो जोड़ दो तेरे, हाँ भाई कितना हो जाएगा, सात तीन सात और तीन दस, जीरो एक और आठ एक नौ। जब इसको जोड़ेंगे तब भी नब्बे बनेगा, इसको जोड़ेंगे चार सौ और तीन सौ सात सौ बीस, नब्बे कॉमन आ गया, एक्स प्लस वाई सात सौ बीस, नब्बे यहाँ डिवाइड मल्टीप्लाई कर रहा है, यहाँ जाके डिवाइड करेगा, जीरो जीरो कट गया, नौ अट्ठे बहत्तर। देखो x प्लस वाई बराबर आठ, इक्वेशन देखो कितनी सिंपल बन गई, बन गई इक्वेशन सिंपल, ठीक है। अब क्या करोगे, सब्ट्रैक्ट, सब्ट्रैक्ट कर दो, घटा दो, हाँ जी, सैंतीस एक्स तिरपन वाई तीन सौ बीस, तिरपन एक्स सैंतीस वाई चार सौ, माइनस माइनस माइनस, सबको घटा दो, सबको क्या कर दो, सबको घटा दो, घटाओ भाई जरा, क्या बनेगा, कितना बचेगा ये, माइनस का सोलह एक्स, क्योंकि माइनस में जा रहा है, और ये तिरपन प्लस का, ये माइनस का, तो प्लस का सोलह वाई, प्लस का सोलह वाई। चार सौ में से ये घटा दो, माइनस का अस्सी, माइनस का अस्सी। ये बात ध्यान रखना, प्लस माइनस का जरूर ध्यान रखना, बच्चे इसमें गलती कर देते हैं, क्योंकि तिरपन माइनस का है, सैंतीस बड़ा है तो इसलिए माइनस का। अब तिरपन बड़ा है, सैंतीस छोटा है, इसलिए प्लस का। चार सौ बड़ा है, तीन सौ बीस छोटा है, इसलिए माइनस का। अब यहां से माइनस सिक्सटीन कॉमन ले लो तो क्या बनेगा, एक्स, जबरदस्ती माइनस कॉमन ले रहे हैं तो माइनस वाली चीज किसमें हो जाएगी, प्लस में। तो माइनस से माइनस कटा और सोलह यहां मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके क्या करेगा, डिवाइड। तो सोलह पंजे अस्सी, देखो कितना, पांच। देखो इक्वेशन नंबर सेकंड, देखो दोनों सिंपल इक्वेशन आ गई, एलिमिनेशन मेथड लगाओ, सॉल्व कर दो। Solve equation first and second, समीकरण एक व दो को हल करने पर x प्लस वाई बराबर आठ, x माइनस वाई बराबर पांच, कट गया टू एक्स, आठ और पांच तेरह, तेरह बटा दो। देखो पहले भी यही आंसर आ रहा था, पहले भी यही आंसर आ रहा था, लेकिन अब देखो कितने सिंपल तरीके से आ गया। ठीक है, now put x in equation, किसी में भी रख दो, फर्स्ट में रख दो, x प्लस वाई बराबर आठ, x की वैल्यू तेरह बटा दो, x की वैल्यू तेरह बटा दो, ये उधर जाके क्या हो जाएगी, प्लस की, सॉरी प्लस के माइनस की, सॉल्व कर दो। इससे करोगे सिक्सटीन, इससे करोगे थर्टीन, अपॉन में करोगे टू, तो कितना आ गया थ्री अपॉन टू। तो बच्चों x की वैल्यू थर्टीन अपॉन टू और y की वैल्यू थ्री अपॉन टू। देखो कितना सिंपल है। ठीक है, तो देखो उसमें हमने कितने झंझट पाले हैं, कितने भाई मल्टीप्लाई डिवाइड ये वो, बस सीधी सिंपल सी ट्रिक। और इस टाइप का क्वेश्चन अब मैं आपको दो वर्ड प्रॉब्लम कराता हूं बड़े तगड़े से प्यारे से, लिखो और पहले इसको नोट करो फिर करवाता हूं। मेथड पसंद आया सभी को? और ये तो चलो छोटी सी डिजिट है बच्चों, कुछ क्वेश्चन तो ऐसे आएंगे जिसके डिजिट बहुत बड़े बड़े भी हो सकते हैं, समझ रहे हो, जिसके डिजिट बहुत बड़े बड़े भी हो सकते हैं। तो इसी के लिए एक क्वेश्चन हाजिर करता हूं आपके सामने, एक वर्ड प्रॉब्लम। इस तरीके से बीच बीच में मैं ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज चलाता रहूंगा ताकि आपके लिए हेल्पफुल रहे। ठीक है, अभी देखना, अभी दो क्वेश्चन करवाऊंगा, दो क्वेश्चन में ना आप खुद बोलोगे कि हाँ जी सर मजा आ गया आज।
चलिए सबसे पहले मैं आप लोगों को कुछ क्वेश्चन लिखवा रहा हूं, ठीक है। दो क्वेश्चन है, दोनों एक साथ ही लिख ले, लिख, लिख लेते हैं, ठीक है। दोनों एक साथ लिख लेते हैं क्वेश्चन पहले, ठीक। उसके बाद फिर हम लोग इनको एक एक करके सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलो क्वेश्चन नंबर पहले फर्स्ट लिखो, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट लिखो। चलो शुरू करते हैं, लिखो। Jamila sold a table and a chair. Jamila sold a table and a chair. Jamila sold a table and a chair for 1050 rupees. For 1050 rupees. For 1050 rupees. Thereby making a profit of, thereby making a profit of 10%. Thereby making a profit of 10% on a table, 10% on a table and 25% on the chair, and 25% on the chair, and 25% on the chair. If she had taken a profit, if she had taken a profit of 25% on the table, profit of 25% on the table and 10% on the chair, and the 10% on the chair, she would have got, she would have got 1065 rupees, 1065 rupees. Find the cost price of each, find the cost price of each. ठीक है, अब सेकंड क्वेश्चन लिखो इसी का, ठीक है, एक सेकंड क्वेश्चन लिखो।
लिखो, Sita invested, Sita invested certain amount of money, Sita invested certain amount of money in two schemes, in two schemes A and B. Sita, Sita invested certain amount of money in two scheme A and B, A and B, which offer interest, which offer interest at the rate of 8% per annum, at the rate of 8% per annum and 9% per annum, and 9% per annum. She received 1860 rupees, 1860 rupees, 1860 rupees as annual interest, as annual interest, as annual interest. However, however, had she interchanged, had she interchanged the amount of investment, interchanged the amount of investment in the two schemes, in the two schemes, she would have received, she would have received, she would have received 20 rupees more, 20 rupees more as annual interest, as annual interest. How much money did she, how much money did she invest in each scheme? Did she invest in each scheme? ठीक है बच्चों, अब जरा हिंदी वाले लिख लो फटाफट, जल्दी से, फुर्ती से लिखो। जमीला ने एक टेबल और एक कुर्सी, एक मेज और एक कुर्सी, ऐसा लिखना। जमीला ने एक मेज और एक कुर्सी 1050 रुपए में बेची। जमीला ने एक मेज यानी टेबल और एक कुर्सी और कुर्सी 1050 रुपए में बेची।
जिसमें जिसमें मेज पर दस प्रतिशत, जिसमें मेज पे, मेज पर दस प्रतिशत और कुर्सी पर पच्चीस प्रतिशत का लाभ हुआ। मेज पर दस प्रतिशत और कुर्सी पर पच्चीस प्रतिशत का लाभ हुआ। मेज पे दस प्रतिशत और कुर्सी पे पच्चीस प्रतिशत का लाभ हुआ। यदि वह यदि वह यदि वह मेज पर पच्चीस प्रतिशत, यदि वह मेज पर पच्चीस प्रतिशत और सॉरी सॉरी हाँ मेज पर पच्चीस प्रतिशत और कुर्सी पर दस प्रतिशत लाभ प्राप्त करती, यदि वह मेज पर पच्चीस प्रतिशत और कुर्सी पर दस प्रतिशत लाभ प्राप्त करती तो उसे एक हजार पैंसठ रुपए प्राप्त होते, तो उसे एक हजार पैंसठ रुपए प्राप्त होते। दोनों का मूल्य बताओ, दोनों का मूल्य बताओ। ठीक है, चलो एक क्वेश्चन और लिख लो लास्ट, फिर क्वेश्चन करवाते हैं। लिखो, सीता ने, सीता ने दो स्कीम ए और बी, सीता ने दो स्कीम ए और बी, ए और बी पर कुछ, कुछ राशि, ए और बी पर कुछ राशि, कुछ राशि, एक मिनट बच्चों, कुछ राशि लगाई, कुछ राशि निवेश किया, ऐसे लिख लेना, कुछ राशि निवेश की, कुछ राशि निवेश की जिसमें उसे, जिसमें उसे ए पर आठ प्रतिशत वार्षिक, एट पर, ए पर आठ प्रतिशत वार्षिक और बी पर नौ प्रतिशत वार्षिक ब्याज मिला। ए पर आठ प्रतिशत वार्षिक और बी पर नौ प्रतिशत वार्षिक ब्याज मिला। ए प्रतिशत वार्षिक और बी पर नौ प्रतिशत वार्षिक ब्याज मिला और इस प्रकार उसे, और इस प्रकार उसे अठारह सौ साठ रुपए वार्षिक ब्याज प्राप्त हुआ। और इस प्रकार उसे अठारह सौ साठ रुपए वार्षिक ब्याज प्राप्त हुआ, वार्षिक ब्याज प्राप्त हुआ। आगे लिखेंगे, यदि वह, यदि वह निवेश किए गए, यदि वह निवेश किए गए, निवेश किए गए, किए गए, हाँ, निवेश किए गए धन को, धन को दोनों स्कीम से बदल दे, दोनों स्कीम में से बदल दे तो उसे बीस रुपए अधिक वार्षिक ब्याज प्राप्त होता है, तो उसे बीस रुपए अधिक वार्षिक ब्याज प्राप्त होता है। तो बताइए उसने कितना धन निवेश किया, तो बताइए उसने प्रत्येक में कितना धन निवेश किया, बताइए उसने प्रत्येक में कितना धन निवेश किया। बच्चों वाला क्वेश्चन है, पहले जमीला वाला करते हैं फिर ये सीता वाला करते हैं, ठीक है भाई। चलो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि जमीला नाम की लड़की है, उसने एक टेबल और एक चेयर खरीदी है जो एक हजार पचास रुपए में बिकी है, ठीक है, और उसने टेबल पर दस परसेंट प्रॉफिट कमाया है, ठीक है, जबकि कुर्सी पर पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट कमाया है। केस नंबर फर्स्ट की बात करते हैं। अच्छा, पहले तो ये बताओ ये प्रॉफिट कमा किस पे रही है? प्रॉफिट कमा रही है किस पे? चेयर पे और टेबल पे। अब देखो, मान लो, पहले एक बात समझो, मान लो एक बंदा है, उसने भाई टेबल खरीदा, ठीक है, मान लो उसने सौ रुपए का टेबल खरीदा, मुझे इतना बताओ, सौ रुपए का टेबल खरीदे और अस्सी में बेच दे, तो मुझे इतना बताओ प्रॉफिट हुआ या नुकसान हुआ, लॉस हुआ या प्रॉफिट हुआ? तो आप बोलोगे लॉस हुआ। यार भाई सौ की चीज खरीद के अस्सी में ला रहा है तो लॉस ही होगा। लेकिन अगर सौ रुपए की चीज लेकर आ रहा है और एक सौ बीस रुपए में बेच रहा है तो अब क्या होगा? अब बीस रुपए ज्यादा में बेच दिया तो इसका मतलब अब प्रॉफिट होगा, लाभ होगा। लेकिन सौ की चीज लाए और सौ में ही बेच दे तो क्या होगा? No profit and no loss, कोई प्रॉफिट नहीं हुआ, कोई लॉस नहीं हुआ, जितने का था उतने में ही उसने बेच दिया। ठीक है, तो बच्चों यहाँ पे बात किसकी हुई है? प्रॉफिट की। यहाँ पे बात किसकी हुई है? प्रॉफिट की। तो ना हमें लॉस का कंसेप्ट समझना है, ना हमें loss, no profit no loss का कंसेप्ट समझना है। लॉस का भी समझाऊँगा जब क्वेश्चन करवाऊँगा लॉस वाला तो समझाऊँगा। अभी हमें बात करनी सिर्फ प्रॉफिट के कंसेप्ट की। तो एक बात बताओ, सौ रुपए की चीज है अगर और एक सौ बीस में बेची गई, एक सौ बीस में बेची गई, तो क्या उसको एक सौ बीस का प्रॉफिट हुआ है? नहीं। अरे मेरे भाई, इस एक सौ बीस रुपए में तो सौ रुपए उसके कुर्सी जो टेबल है उसको खरीदने वाले ही हैं। प्रॉफिट क्या है इसका? इसका प्रॉफिट है बच्चों वो बीस रुपए जो इसने एक्स्ट्रा कमाए हैं। एक सौ बीस में अगर कोई चीज बेची है तो सीधी सी बात है भाई, उसको एक सौ बीस का प्रॉफिट थोड़ी हुआ है, उसको तो बीस रुपए का प्रॉफिट हुआ है, क्योंकि इसके अंदर सौ रुपए तो वही हैं जिस, जिस रुपए को लगाकर इसने कुर्सी या टेबल खरीदी थी। सही बात है। तो इसका मतलब प्रॉफिट उसको हुआ किस पे है? प्रॉफिट उसको इस कुर्सी के पैसे पे हुआ है या इस टेबल के पैसे पे हुआ है। समझ में आ रही है मेरी बात? और कितना प्रॉफिट हुआ है? ये बीस रुपए। यानी जो भी आपके प्रिंसिपल से, प्रिंसिपल मतलब क्या, जितना आपने पैसा लगाया है उसके ऊपर जितना आप कमाओगे वो आपका प्रॉफिट होता है। मेरी बात समझ में आ रही है? अगर आपने मान लो किसी भी इन्वेस्टमेंट में आपने सौ रुपए इन्वेस्ट किए और बदले में आपको डेढ़ सौ रुपए मिल गए, तो इसका मतलब यह है कि आपको पचास रुपए का प्रॉफिट हुआ, क्योंकि सौ रुपए तो आपके पहले के ही थे, आपने एक्स्ट्रा कितने कमाए। तो जो भी हम एक्स्ट्रा कमाते हैं बच्चों वही प्रॉफिट होता है। वही क्या होता है? प्रॉफिट। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि भाई हर चीज अपने आप में क्या होती है? हंड्रेड परसेंट होती है। हर चीज अपने आप में क्या होती है? हंड्रेड परसेंट। तो यानी अगर मैं आपसे बोलता हूँ कि आपको एक सौ दस परसेंट का प्रॉफिट हुआ, अगर मैं आपसे कहता हूँ कि आपको एक सौ दस परसेंट, सॉरी, अगर मैं आपको कहता हूँ कि आपको दस परसेंट का प्रॉफिट हुआ, अगर मैं आपसे कहता हूँ कि आपको कितने का प्रॉफिट हुआ? दस परसेंट का, तो इसका मतलब क्या है कि सौ परसेंट तो आपके हैं ही, प्लस आपने उससे एक्स्ट्रा कितने कमा लिए? दस। तो अब आपका परसेंटेज बढ़कर कितना हो गया? एक सौ दस। अगर मैं कहता हूँ कि आपको 40% का प्रॉफिट हुआ, तो इसका मतलब क्या है कि 100 तो आपके हैं ही, 40 ऊपर से कमाए आपने, 40 आपने ऊपर से कमाए, मतलब 100 आप थे ही, 40 और कमा लिए, तो अब आप किस, कितने परसेंट पे पहुँच गए हो, 140% पे। यानी अगर मैं कहता हूँ कि आपको 25% का मुनाफा हुआ है, 25% का प्रॉफिट हुआ है, तो इसका मतलब क्या, 100 आपके खुद के और 25 आपने एक्स्ट्रा कमाए, तो अब आपकी परसेंटेज क्या हो गई है, 100 से कितनी हो गई है, 125 हो गई है। मेरी बात समझ में आ रही सभी को? ठीक है, तो बस इसी कंसेप्ट को समझकर हम लोग अब आगे चलने वाले हैं। हाँ जी, हमें टेबल का और कुर्सी का रेट निकालना है। किसका रेट निकालना है? टेबल और कुर्सी का कॉस्ट निकालना है कि इसका प्राइस क्या है। ठीक है, तो चलिए लेट करते हैं पहले, let the cost of table, तो कितना मान लेंगे, एक्स रुपीज। माना मेज का मूल्य एक्स रुपए, and the cost of chair Y rupees, तथा हाँ क्या भाई, कुर्सी का मूल्य Y rupees. Now according to question, ठीक है, case first, case first, case first में क्या बोला गया है भाई, टेबल पे कितना प्रॉफिट हुआ है, 10%, 10% प्रॉफिट ऑन टेबल प्लस, ठीक, 25% प्रॉफिट ऑन चेयर। हाँ भाई, अब मुझे एक बात बताओ, अब मुझे एक बात बताओ, आपको रुपए कितने दिए गए हैं? आपको शुरुआत में रुपए दिए गए हैं 1050। तो उसने क्या बोला है, उसने ये बोला है कि टेबल और कुर्सी दोनों बेचने पर 1050 मिले, तो इसका मतलब जरूर इसके अंदर वो कौन-कौन से पैसे होंगे, इस 1050 रुपए में कौन-कौन से पैसे होंगे, जितना इन्होंने टेबल कुर्सी पे खर्च किया, जितना इन्होंने टेबल कुर्सी पे खर्च किया, एक तो वो वाले पैसे होंगे, ठीक है, यानी कि, अ, स्पेंड जो इन्होंने खर्च किया, प्लस और क्या चीजें होंगी इसमें, जो भी इन्होंने क्या कमाया, प्रॉफिट कमाया। इस 1050 रुपए के अंदर क्या-क्या छुपा हुआ है कि जितने का ये खरीद के लेकर आए और उसके बाद जो भी इन्होंने एक्स्ट्रा बेचा, प्रॉफिट और जो खर्च किया, दोनों मिला के इनको एक हजार रुपए पचास मिले हैं। समझ में आ रही बात? मतलब क्या है कि एक बात बताओ, मैं कह रहा हूँ कि आपने एक सामान, अपने मान लो कोई दो सामान, मान लीजिए आपने एक्स और वाई दो सामान खरीदा, ये खरीदा 5 रुपए का, ये खरीदा 10 रुपए का, और मैं कह रहा हूँ कि आपको ना 20 रुपए, मतलब इन दोनों को जब आपने बेचा तो आपको 20 रुपए मिले, इन दोनों को आपने जब बेचा तो 20 रुपए मिले। तो खुद देखो ना, 5 का तो आप पहले ही लेकर आए थे, दस का पहले लेकर आए, यानी आप पहले से ही पंद्रह रुपए खर्च कर चुके हैं, लेकिन आपको लास्ट में प्रॉफिट कितना हो रहा है? बीस का। तो इसका मतलब क्या, यानी यानी लास्ट में आपको कितना, भाई कितने रुपए मिले? पंद्रह से की जगह बीस मिले, तो जरूर वहाँ पे पाँच रुपए क्या हुआ है? प्रॉफिट। तो इसका मतलब हो सकता है कि इसको आपने कितने में बेच दिया हो? छह में, और इसको आपने कितने में बेच दिया हो भाई? चौदह रुपए में। भाई ऐसा भी तो हो सकता है। तो देखो छह रुपए में बेचा, चौदह रुपए में बेचा, जोड़ो, देखो बीस रुपए आए कि नहीं आए। तो मतलब क्या हुआ कि आपने पाँच वाली चीज को भी प्रॉफिट में बेच दिया और दस वाली चीज को भी किसमें बेच दिया? प्रॉफिट में। अब प्रॉफिट में बेचने के बाद आपको इतने रुपए मिले, और उसमें से इस बीस रुपए में से कौन सा हिस्सा पहले से इंक्लूड था? ये पंद्रह वाला। कौन सा हिस्सा पहले से इंक्लूड था? पंद्रह वाला। और असल में एक्चुअल प्रॉफिट कितना आपका? पाँच रुपए। तो वहाँ पे जो बच्चों आपको एक हजार पचास रुपए जो दिया है वो क्या दिया है? बेचने पे प्राप्त। उसने साफ लिखा है, साफ लिखा है Jamila sold a chair and a table, मतलब जब जमीला ने चेयर और कुर्सी दोनों बेच दी तब उसे एक हजार पचास मिले। इसका मतलब ये प्रॉफिट अमाउंट नहीं बता रहा है, ये कौन सा अमाउंट बता रहा है? बेचने का। ये किसका अमाउंट बता रहा है? बेचने का, कि पूरी तरीके से चेयर भी बेच दिया और पूरी तरीके से टेबल भी बेच दिया, तो उसका फायदा और खर्चा दोनों एक साथ मिला। कितना मिला? एक हजार पचास। दोनों का खर्चा कितना मिला? एक हजार पचास रुपए। ठीक है, अ, मेज पर दस प्रतिशत लाभ, कुर्सी पर पच्चीस प्रतिशत लाभ। मुझे आज यही टॉपिक बहुत अच्छे से सिखाना था, इसलिए मैं इतना फोर्स कर रहा हूं। अच्छा, अब देखो मैंने अभी अभी बताया प्रॉफिट कैसे होता है बच्चों। प्रॉफिट होता है हंड्रेड परसेंट से जो भी आपने एक्स्ट्रा लिया, यही होता है ना प्रॉफिट। तो देखो भाई, टेबल कितने रुपए का था? एक्स रुपए का। टेबल कितने का था? एक्स रुपए का। और अपने आप में ये क्या है? हंड्रेड परसेंट। अपने आप में क्या है? हंड्रेड परसेंट। लेकिन इसने क्या कमाया? प्रॉफिट। इसने क्या कमाया? प्रॉफिट। कितने परसेंट का? टेन परसेंट का। तो बच्चों मैंने अभी अभी बोला आपको कि हर चीज अपने आप में हंड्रेड परसेंट होती है और जो भी प्रॉफिट हम कमाते हैं वो एक्स्ट्रा होता है। तो अपने आप का हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट कितना हुआ? टेन। तो इसका मतलब टोटल परसेंटेज कितनी हो गई? वन हंड्रेड टेन। तो यानी एक सौ दस परसेंट। कितना हो गया? एक सौ दस परसेंट। क्यों? अपने आप का हंड्रेड परसेंट तो है ही और टेन परसेंट एक्स्ट्रा कमा लिया इसने। प्लस, हाँ जी, कुर्सी, कुर्सी कितने रुपए की थी? वाई की। अपने आप में हंड्रेड परसेंट तो है ही, ऊपर से प्रॉफिट कितना कमा लिया? पच्चीस। तो इसका मतलब कितने परसेंट? एक सौ पच्चीस परसेंट बराबर एक हजार पचास। तो देखो एक सौ दस परसेंट हटाने के बाद अपॉन में हंड्रेड आता है, याद रखना। परसेंट हटाते तो अपॉन में क्या आता है? हंड्रेड। ये सीखा होगा आपने छोटी क्लासों में। परसेंट हटाते तो नीचे हंड्रेड, एक हजार पचास। एलसीएम में हंड्रेड नीचे सेम आ जाएगा, तो एक सौ दस एक्स, एक सौ पच्चीस वाई और अपॉन में एलसीएम हंड्रेड। ये यहाँ डिवाइड कर रहा हूँ, वहाँ जाके क्या करेगा? मल्टीप्लाई। तो एक सौ पच्चीस वाई एक हजार पचास, ये मल्टीप्लाई करेगा, दो जीरो और आ जाएँगे। इक्वेशन नंबर फर्स्ट।
कोई दिक्कत? चलो आगे देखते हैं। हाँ जी आगे देखते हैं। अब किसकी बारी है? Case second. Now case second. हाँ जी केस सेकंड में अब की बार क्या बोला है? अब की बार टेबल पे 25% मिल रहे हैं, टेबल पे 25% प्रॉफिट है और चेयर पे 10% है, ठीक है। तो मैं यहां पे लिख रहा हूं 25% प्रॉफिट ऑन टेबल प्लस, हाँ भाई, प्लस 10% प्रॉफिट ऑन चेयर। तो हिंदी वाले तो लिख ही लोगे यहां से देख के। और अब कितने रुपए मिल रहे हैं? एक हजार पैंसठ रुपए मिल रहे हैं, ठीक है। अच्छा, तो 25% प्रॉफिट किस पे? टेबल पे। टेबल कितने का था? एक्स का। और भाई अपने आप का 100% तो है ही, एक्स्ट्रा कितने मिले? 25, तो 125%। फिर चेयर कितना है? वाई रुपए का, और उसको परसेंटेज कितना प्रॉफिट हो रहा है? 10 का, तो भाई कितना हो जाएगा? 110% और 1065। अब इसको देखो, एक्स परसेंट हटाऊंगा अपॉन में 100, परसेंट हटाऊंगा अपॉन में 100, प्लस सॉरी इक्वल 1065। नीचे एलसीएम सेम है तो ऊपर क्या आएगा? एक सौ पच्चीस एक्स एक सौ दस वाई अपॉन में 100 बराबर 1065। उधर चला जाएगा, मल्टीप्लाई होके दो जीरो लग जाएंगे। Equation number second, solve equation first and second. तो देखो फर्स्ट क्या था? फर्स्ट था एक सौ दस एक्स एक सौ पच्चीस वाई एक हजार पचास जीरो जीरो, और अब क्या है? एक सौ पच्चीस एक्स एक सौ दस वाई एक जीरो छह पांच जीरो जीरो। अब जरा ध्यान से देखो, अगर इसको ध्यान से आप देख रहे होगे तो याद करो, जो x के पास है वो यहाँ y के पास है, जो y के पास है वो यहाँ x के पास है, ठीक है। तो आपको पता ही है एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन मेथड, एक बार ऐड करेंगे और एक बार माइनस। तो नाउ क्या करेंगे? एडिशन, एडिशन योग जोड़ेंगे। जोड़ो बच्चों जरा, जोड़ो जोड़ो, क्या बनेगा? जोड़ेंगे पांच तीन दो एक्स, इसको जोड़ो पांच तीन दो वाई, इसको जोड़ो जीरो जीरो पांच छह पांच ग्यारह और ये दो, हाँ भाई दो सौ दो सौ पैंतीस निम्मे दो हजार एक सौ पंद्रह, यही होता है, ठीक है। 235 को 9 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा, ठीक है। तो बस 235 कॉमन ले लो बच्चों, मेरे को तो टेबल याद है, ठीक है, आप लोगों को बकायदा ये काट पीट के देखना पड़ेगा। अब ये मत कहना कैसे काटेंगे, तो टेंथ क्लास में हो तो काटना आना चाहिए, ठीक है। हम्म, तो 235 हमने क्या ले लिया कॉमन, ये यहाँ मल्टीप्लाई कर रहे हैं, यहाँ के क्या करेगा डिवाइड, तो x प्लस वाई बराबर दो एक एक पांच डबल जीरो अपॉन में 235। तो मेरे को तो डायरेक्ट टेबल याद है, 235 निम्मे डबल जीरो काट दो, तो x प्लस वाई बराबर क्या आ गया 900, इक्वेशन नंबर थर्ड। नाउ अब क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। नोट करो, फिर इसे मिटा के फिर करवाता हूं आगे, नोट करो।
बच्चों नोट करो, फिर इसे मिटाता हूं, फिर करते हैं। मजा आ गया है क्वेश्चन लाजवाब। बच्चों क्वेश्चन तो ऐसे ऐसे कराऊंगा खुद ही बोलोगे आपके हाँ सर मजा आ गया। आज मुझे बस यही टाइप करानी थी, इसलिए मैं इन तीन चार क्वेश्चनों को लेकर आया था आपके लिए, ठीक है। जल्दी जल्दी कर लो बच्चों। देखो मैं इधर का मिटा रहा हूं बस, ठीक है, इधर इधर का मिटा रहा हूं बस। हम्म, तो अब क्या करना है हमें, वहां x प्लस वाई हो गया, नाउ ये भी मिटा दूं, x का कॉस्ट, ये टेबल का कॉस्ट है ना, ये सभी मिटा देता हूं, क्या करना है। चलो नाउ, हाँ जी क्या था अब, अब हमें क्या करना था, सब्ट्रैक्ट करना था, ठीक है। तो कैसे करेंगे, अब करेंगे सब्ट्रैक्ट। सब्ट्रैक्ट मतलब क्या होता है बच्चों, घटाना। तो 110x, 125y, एक इतना 125x, 110y, 106500, ठीक है, माइनस माइनस माइनस, सबको माइनस कर देंगे। अब देखो मैंने फिर से बता रहा हूं, बड़ी और छोटी डिजिट का ध्यान रखना, इसमें गलती बहुत करते हैं बच्चे। 125 बड़ी है, 110 छोटी है, तो 125 में से 110 गया, माइनस का 15x। लेकिन अब 125 बड़ा है और 110 छोटा है, तो प्लस का 15y। लेकिन अब ये बड़ा है वो छोटा है, तो इसका मतलब माइनस करेंगे कितना आएगा, माइनस का 1500। कितना आएगा, माइनस का 1500। माइनस का 15 कॉमन आएगा, x प्लस है जबरदस्ती y कॉमन, माइनस का y बनेगा। क्यों? क्योंकि मैंने माइनस का 15 कॉमन लिया है, तो प्लस किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, माइनस। और ये माइनस का 1500, ये माइनस का 15 यहाँ मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके क्या करेगा, डिवाइड। माइनस से माइनस कटा, 1500 से कटेगा 1 और 0, x माइनस वाई बराबर 100, equation number third, sorry fourth, equation number fourth. Now क्या करेंगे, solve equation third and fourth. तो x प्लस वाई बराबर 900 और x माइनस वाई बराबर 100, कट गया, 2x हजार, नौ सौ और सौ हजार, यहां मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके डिवाइड करेगा, कट गया 500। x किसके रुपए थे भाई, टेबल के, मतलब टेबल कितने की है, 500 की। पुट X in equation किसमें, थर्ड में रख दूं, थर्ड इक्वेशन क्या है, x प्लस वाई बराबर 900, x कितना है 500 प्लस वाई बराबर 900, और ये 500 वहां जाके प्लस का है, वहां जाके माइनस, तो आ गया 400। तो इसका मतलब x क्या था, टेबल, टेबल है 500 का, y क्या था, कुर्सी यानी चेयर, तो चेयर कितने की है भाई, 400 रुपए की। कर लो, है ना आसान क्वेश्चन, बस दिखने का टफ होता है, करने में बहुत आसान होता है। ये क्वेश्चन आया हुआ है कई बार, एक बार आया था इसमें प्री बोर्ड में भी आया था। कर लो। अब इसके बाद सीता वाला क्वेश्चन करते हैं, लास्ट क्वेश्चन, ठीक है, फिर तुम अपने आप समझ जाओगे क्या करना है, कैसे करना है। बच्चों ऐसे ही मैं आपके लिए क्वेश्चन नए नए ढूंढ ढूंढ के लाता रहूंगा, बेफिक्र रहो, ठीक है, और प्रैक्टिस करते रहो, ये हर बच्चों के काम आएंगे और बहुत अच्छे क्वेश्चन हैं ये। चलिए हो गया ये। चलो चलिए हो गया होगा आपका, ठीक है। मैं आगे, हाँ अब मैं क्वेश्चन पढ़ देता हूँ बच्चों पहले। तो क्या बोला था कि भाई सीता नाम की लड़की है और उसने दो स्कीम ए और बी पर पैसे लगाए हैं। किस पे? ए और बी पे पैसे लगाए हैं, इन्वेस्ट किए हैं, जिसमें उसे ए पे पहले आठ परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है पर एनम, यानी पूरे साल का, और बी स्कीम पे 9% का उसको प्रॉफिट हो रहा है। अब कह रहे कि उसको अठारह, यानी कि पूरे साल में अठारह सौ साठ रुपए, एटीन हंड्रेड सिक्सटी रुपीज उसको एनुअल इंटरेस्ट मिलता है। तो कह रही है बताओ, आगे पूछ रहे कि अगर वो अपने अमाउंट को ही इंटरचेंज कर देती है, मतलब परसेंटेज वही है, अमाउंट चेंज कर देती है, मतलब जो 8% वाला था वो 8 पे ही है, लेकिन अब वहां पे, अ, बी स्कीम वाला आ गया और ए स्कीम वाला किस पे चला गया, 9% वाले पे, ठीक है। तो कह रहे कि had C interchange the amount of investment, सीधा उसने इंटरचेंज कर दिया भाई अमाउंट पे ही, अमाउंट को ही, ठीक। तो बताइए, हाँ, तो कह रहे कि उसको 20 रुपए ज्यादा इंटरेस्ट मिलता है, 20 रुपए एनुअल इंटरेस्ट ज्यादा मिलता है। तो बताओ उसने ए स्कीम और बी स्कीम पे कितने कितने रुपए लगाए, ए और बी स्कीम पे कितने कितने रुपए लगाए, ठीक है। तो चलो ये रब कर रहा हूं मैं, ये तो आपको पता चल गया है, ये तो कर ही लिया होगा आपने। चलिए बच्चों, दो थे हमारे पास, ठीक है, ए स्कीम बी स्कीम, ठीक है। Let C invest, let C invest, invests in, uh, invests money in scheme A। माना ए स्कीम पर उसने पैसे लगाए कितने, एक्स रुपए। माना उसने ए, ए स्कीम पर धन निवेश किया, निवेश किया, कितने रुपए निवेश किए, एक्स रुपीस, ठीक है। And C invest money in scheme B, in scheme B कितने रुपए स्कीम, कितने रुपए इन्वेस्ट किए, वाई रुपीस, कितने रुपए, तथा उसने बी स्कीम पर धन निवेश किया, धन निवेश किया। बच्चों ये ना मैं वो सारे क्वेश्चन उठा रहा हूं जो बोर्ड प्री बोर्ड में कई बार आए हुए हैं, और इस टाइप के क्वेश्चन ना मैं आपको गारंटी दे सकता हूं आपके सामने आ जाते हैं ना, एलिमिनेशन सब्स्टिट्यूशन कुछ भी लगाते आपको सॉल्व करने में बहुत नुकसान, नुकसान तो नहीं बोलूंगा, लेकिन ये है कि बहुत मेहनत करना पड़ जाता है, और हो सकता है मल्टीप्लाई डिवाइड अच्छी ना होने की वजह से आपका ये गलत भी हो जाता, बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाते, ठीक है। इक्वेशन बना भी लोगे, सॉल्व नहीं कर पाओगे तो फायदा क्या, ठीक है। तो इसलिए मैंने आज इस टॉपिक को उठाया, एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन मेथड को, ठीक है। तो चलिए, तो हमने ये किया एक्स और वाई स्कीम, यानी, अ, ए स्कीम पे एक्स रुपए लगा दिए, बी स्कीम पे वाई रुपीज लगा दिए। Now according to question, now according to question case first में जाएंगे कि भाई ए स्कीम पे इंटरेस्ट कितना मिल रहा है, 8%, जबकि बी स्कीम पे इंटरेस्ट कितना मिल रहा है भाई, कितना मिल रहा है, अ, 9%। तो हम यहां पे लिखेंगे A scheme gives 8% interest interest, eight percent interest, interest on invested money, on invested money and, and B scheme gives nine percent in, uh, nine percent interest, nine percent interest on invested, on invested money. Hindi वाले क्या लिखेंगे? ए, ए निवेश धन पर, ए निवेश धन पर, धन पर आठ प्रतिशत, एट परसेंट एनुअल इंटरेस्ट, ठीक है, वार्षिक, वार्षिक ब्याज देता है, एट परसेंट वार्षिक ब्याज देता है, और बी निवेश धन पर, निवेश धन पर नौ प्रतिशत एनुअल इंटरेस्ट वार्षिक ब्याज देता है, वार्षिक ब्याज देता है। यही लिखा हुआ है ना हमारे लिए भाई, क्वेश्चन में यही लिखा हुआ है ना कि ए स्कीम वाले जो हैं वो इन्वेस्टेड मनी पे एट परसेंट एनुअल इंटरेस्ट देते हैं, जबकि बी स्कीम वाले भाई, बी स्कीम वाले इन्वेस्टेड मनी पर नौ परसेंट एनुअल इंटरेस्ट देते हैं। तो बताओ भाई काम कैसे चलेगा? तो भाई केस फर्स्ट बना रहे हम नाउ, एक काम करना, यहाँ मत लिखना, केस फर्स्ट यहाँ लिखना, केस फर्स्ट। हाँ जी, ए ने कितने रुपए इन्वेस्ट किए हैं जल्दी बता दो। एक्स रुपए। ए, भाई ए ने कितने रुपए इन्वेस्ट किए हैं? एक्स रुपए। अब पहले केस में, हाँ भाई पहले केस में उसको आठ परसेंट प्रॉफिट हो रहा है और दूसरे केस में नौ परसेंट प्रॉफिट। मतलब क्या भाई, ए ने उसको कितने, ए ने जो भी इन्वेस्ट किया मनी, ए ने जो भी मनी इन्वेस्ट किया, ए स्कीम में जो भी मनी इन्वेस्ट किया उस पे एट परसेंट का प्रॉफिट हुआ। प्रॉफिट देखो अब यहाँ पे प्रॉफिट शब्द कहीं आया नहीं है, लेकिन इंटरेस्ट मिला। इंटरेस्ट मिलने का मतलब क्या है? प्रॉफिट ही तो है। अगर मान लो आप मुझे, आप मुझे दस रुपए देते हो, ठीक है, और भाई अ, अगले दिन यानी क-, अ, जब मैं कहूँ भाई आज यार तू दस रुपए दे दे, कल मैं तेरे को बारह रुपए दे दूँगा, तो इसका मतलब क्या हुआ भाई? आपने मेरे से इंटरेस्ट लिया, इसका मतलब क्या हुआ? एक तरह का प्रॉफिट ही तो हुआ कि भाई दस रुपए लेके आपने बारह रुपए, मुझे दस रुपए देके अगले दिन आपको बारह रुपए मिल गए, तो अच्छा ही है ना, फायदा ही हुआ। फायदा का मतलब क्या हुआ? प्रॉफिट हुआ, इंटरेस्ट मिला। तो बच्चों याद रखना, इंटरेस्ट भी एक तरह का क्या होता है? प्रॉफिट होता है। इंटरेस्ट भी एक तरह का क्या होता है? प्रॉफिट होता है। बस अब ये बात समझनी है कि एट परसेंट प्रॉफिट हुआ है, तो अब ये देखो आपने मुझे, आपने मुझे दस रुपए दिए और मैंने आपको कितने रुपए दिए? बारह। मैंने आपको कितने दिए? बारह। मतलब आपका हंड्रेड परसेंट तो आपको वापस किया ही, और प्लस अपनी तरफ से मैंने कुछ क्या दिया एक्स्ट्रा। तो बच्चों वही बात है, ये एक्स भी अपने आप में हंड्रेड परसेंट है, इस पे इसको प्रॉफिट कितना हो रहा है?
आठ का। तो यानी अब ये कितना बन चुका है? 108 परसेंट। भाई बी पे कितने रुपए इन्वेस्ट किए गए हैं? वाई। और प्रॉफिट कितने का बन, बन रहा है? 109 बन जाएगा ये। क्यों? अपने आप का 100 तो है ही 9। और टोटल इसको ब्याज के रूप में, टोटल इसको ब्याज के रूप में, ओहो हो सॉरी बच्चों, सॉरी गड़बड़ हो गई, क्योंकि यहाँ पर ना, यहाँ पर इसने इंटरेस्ट अमाउंट दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है? इंटरेस्ट अमाउंट। मेरे से गलती हो गई है, ठीक है, ये नहीं बनेगा, ये इक्वेशन नहीं बनेगी। ये इक्वेशन तब बनती जब उसको टोटल अमाउंट मिलता। क्या मिलता? टोटल अमाउंट। लेकिन इसको यहाँ पे मिला क्या है? इसको सिर्फ इंटरेस्ट मिला है। इसने यहाँ पे 1860 रुपीज जो दिखाया है वो क्या दिखाया है? सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट दिखाया है कि भाई इतने रुपए का इंटरेस्ट मिला। तो इसका मतलब हमें यहाँ पे 100% लेने की जरूरत नहीं है। अगर हाँ, अगर टोटल अमाउंट वाला वर्ड यूज कर देते, कौन से यूज कर देते वर्ड? टोटल अमाउंट, कुल मिश्र धन, ये अगर वर्ड यूज हो जाता तो हम ये वाली कंडीशन बनाते जो अभी बना रहे थे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या पूछा उसने? एनुअल इंटरेस्ट। तो एनुअल इंटरेस्ट मतलब किस पे मिला है हमें? एक्स रुपए पे। कितना इंटरेस्ट मिला है? आठ परसेंट, तो बस आठ परसेंट प्लस भाई बी पे कितने रुपए इन्वेस्ट किए हैं? वाई। कितना भाई, हाँ जल्दी बताओ कितने रुपए इस पे ब्याज मिला है हमें? नौ परसेंट। और टोटल इन, टोटल ब्याज कितना मिला हमें? अठारह सौ साठ रुपए। बस बात खत्म। एक्स आठ परसेंट हटाऊँगा नीचे सौ, परसेंट हटाऊँगा नीचे सौ, अठारह सौ साठ। भाई एलसीएम आ गया, सेम हो गया, eight x nine y, hundred यहाँ डिवाइड कर रहा, वहाँ जाके क्या करेगा? मल्टीप्लाई। इतना तो आपको पता चल ही गया होगा अब तक, ठीक है। तो ये आ गई equation number first. Now case second, case second में आपसे क्या बोला है कि भाई इन्वेस्टेड अमाउंट को ही उल्टा कर दिया, इन्वेस्टेड अमाउंट को ही उल्टा कर दिया, क्योंकि यहाँ पे देखो ना क्या लिखा है, साफ लिखा हुआ है however had C interchange the amount of investment, जो यानी इन्वेस्ट किया गया है पैसा उसी को उसने क्या कर दिया, इंटरचेंज कर दिया इन टू स्कीम, ठीक है, दोनों स्कीम में उसने इंटरचेंज कर दिया। तो बताइए, हाँ, तो उसे बीस रुपए ज्यादा मिलते हैं, तो उसे बीस रुपए ज्यादा मिलते हैं। अब देखो, हाँ जी, पहले एट परसेंट किस पे मिल रहा था? एक्स पे, लेकिन अब किस पे मिलेगा? वाई पे। क्यों? क्योंकि अमाउंट को बदल दिया गया है, ठीक है। पहले नौ परसेंट किस पे मिल रहा था? वाई पे, लेकिन अब किस पे मिलेगा? एक्स पे। क्यों मिलेगा? क्योंकि अमाउंट को बदल दिया गया है, जो वाई पे था उसे एक्स पे कर दिया गया और जो एक्स पे था उसे वाई पे कर दिया गया। और क्या बोला उसने कि उसे पहले से बीस रुपए ज्यादा मिलते हैं, तो पहले कितने मिल रहे थे? अठारह सौ साठ, तो अब कितने मिलेंगे? अठारह सौ अस्सी, क्योंकि बीस रुपए ज्यादा मिले हैं। बस बात खत्म। तो ये हो गया y इंटू एट अपॉन में हंड्रेड और ये x इंटू नौ अपॉन में हंड्रेड बराबर अठारह सौ अस्सी।
और ये हंड्रेड वहाँ चला जाएगा, ठीक है, हंड्रेड वहाँ चला जाएगा और क्या बन जाएगा ये? एट वाई नाइन एक्स अठारह सौ अस्सी और डबल ज़ीरो। तो एक्स वाले को पहले ले लें, कोई दिक्कत, और वाई वाले को बाद में नहीं है दिक्कत, ठीक है। इक्वेशन नंबर टू। अब देखो फिर से कंडीशन देख लो, जो एक्स, एक्स के आगे आठ तो वाई के आगे आठ, वाई के आगे नौ तो एक्स के आगे नौ, पलट गए या नहीं पलट गए दोनों? तो बस क्या करेंगे, solve equation first and second, समीकरण एक व दो को हल करने पर। तो हाँ जी क्या है, एट एक्स प्लस नाइन वाई बराबर अठारह सौ साठ डबल जीरो और nine x plus eight y बराबर अठारह सौ अस्सी डबल जीरो। और आपको पता है जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन मेथड से, कौन से मेथड से करेंगे, एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन मेथड। तो पहले क्या करेंगे हम, एडिशन करेंगे, और एडिशन करेंगे तो देखो क्या आएगा, जल्दी बताओ भाई। नौ और आठ सत्रह एक्स, नौ और आठ सत्रह वाई, इसको जोड़ो जीरो जीरो जीरो, आठ और छह चौदह, सोलह सत्रह और एक और ये तीन, ठीक है, सत्रह कॉमन ले लो, एक्स प्लस वाई सैंतीस चार जीरो जीरो। अच्छा कुछ बच्चों के दिमाग में आ रहा होगा सर अगर ये नहीं कटा तो, भाई हंड्रेड परसेंट कटेगा, टेंशन मत लो, ठीक है। ये क्वेश्चन बनाए ही ऐसे जाते हैं। अपॉन में सत्रह काटो, सत्रह दूनी चौंतीस, फिर तीन इसको दिया, सत्रह दूनी चौंतीस और ये आया बाईस हजार। एक्स प्लस वाई बराबर बाईस हजार। इक्वेशन नंबर थर्ड। अब क्या करोगे, सौ, अब क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट यानी घटाएँगे। हाँ जी, तो क्या होगा, eight x plus nine y बराबर अठारह, ये
Eight x plus nine x
और ये nine x plus eight y अठारह अस्सी डबल जीरो।
y equal
और आपको पता ही है माइनस माइनस माइनस, लेकिन क्या ध्यान रखना है हमें, हाँ बड़े और छोटे का, तो ये होगा माइनस का एक्स, ये होगा प्लस का वाई और ये होगा माइनस का दो हजार।
वो जो बड़ा
क्या होगा, माइनस का दो ही हजार होगा ना, जीरो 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 दो, हाँ ठीक है। अब क्या है भाई, माइनस कॉमन ले लेंगे तो x माइनस वाई बराबर माइनस का दो हजार, माइनस से माइनस कट गया, x माइनस वाई बराबर दो हजार। इक्वेशन नंबर फोर। अब मुझे नहीं लगता कि मुझे कुछ भी एक्स्ट्रा बताने की जरूरत है। Simple simple elimination method solve करेंगे तो मुझे जहाँ तक मैं आंसर बता देता हूं आपको, आंसर क्या आएगा, हाँ जी y से y कट जाएगा, x चौबीस, हाँ तो x की वैल्यू आएगी बारह हजार और y की वैल्यू आएगी दस हजार।
क्या आएगी वैल्यू? एक्स की वैल्यू दस हजार, वाई की वैल्यू बारह हजार। इसका मतलब ए में इन्वेस्ट कितने रुपए किए गए? बारह हजार रुपए, और बी में कितने किए गए? दस हजार रुपए। बस इसको एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व कर लेना, आंसर आपके सामने। ठीक है बच्चों, तो आज का ये टॉपिक था एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन मेथड, वो मैंने आपको करवा दिया। तो इस टाइप के क्वेश्चन और ढूंढो, करो, और अगर कोई डाउट आता है, ठीक है, तो नेक्स्ट क्लास में मुझ तक भेजो, फिर मैं आपको और भी इस टाइप के नए नए क्वेश्चन आपको समय समय में बीच बीच में करवाता रहूंगा। चलिए, तो आज की सभा यहीं खत्म करते हैं, बाय।